नमस्कार सिक्षक सातियों, राजस्थान में सिक्षा के बढ़ते कदम कारेकरम के अंतरगत, आज किस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि बच्चों को दो अंकों के घटाओ किस प्रकार से पढ़ाए जा सकते हैं बॉक्स में बने इस चक्र के माध्यम से हम दो अंकों के घटाओं को समझेंगे सबसे पहले समझेंगे इकाई और दाई अंकों को उपर नीचे बिठाना अगर हमें 18 में से 12 गटाने हैं तो उपर लिखेंगे हम 18 और उसके नीचे बिठाएंगे 12 देखे किस प्रकार से 18 के 21 आट के नीचे हम 12 के 21 दो को बिठाएंगे इसी प्रकार से 18 के 2 अंक 1 के नीचे हम 12 के 2 अंक 1 को बिठाएंगे और माइनस का चिन लगाएंगे आईए, अब हम इस चक्र के माध्यम से इसे हल करते हैं, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हम घटाओ को सीधे हाथ से, याने की दाए हाथ से हल करते हैं, तो सबसे पहले हमको 8 में से 2 को घटाना है, अब हम चक्र में जहां 8 है, वहाँ पर अपनी अंग्री रखेंगे, और हम 2 कं हैं वो ही हमारा आंसर होगा यानि कि हमारा आंसर होगा 6 अब हमें एक में से एक को घटाना है अब एक पर हम अंगली रखेंगे और एक कदम पीछे चलेंगे यानि एक अंकम पीछे चलेंगे तो हमारा आंसर जो है वो आएगा 0 इसी प्रकार से आईए एक और हल करते हैं अब ह हमें 35 में से 28 को घटाना है हमें घटाव को हमेशा दाइयोर से करना है तो हमें 5 में से 8 को घटाना होगा अब 5 यहां पर छोटी संख्या है और 8 यहां पर बड़ी संख्या है तो 5 को बड़ा करने के लिए 3 से हम एक यहां पर हुदार ले लेंगे तो यह हमारा अंक हो जाएगा पंद्रा, पंद्रा में से हम 8 को गटाएंगे, तो हम चक्र पर जहां 5 है, वहाँ चलेंगे और 5 से पीछे के जितने भी अंक है, वहाँ एक एक हम यहाँ लगा लेंगे, यानि इसको 14, 15, 13, 12 और 11 बना लेंगे, अब हमें 8 अंक पीछे चलना है तो 1, 2, इसी प्रकार से हम यहाँ पर 3 में से 2 को गटाएंगे, अब 3 का हमने 1 पांच में ले लिया, तो यह रह गया 2, अब हमें 2 में से 2 को गटाना है, तो देखिए हम जहाँ 2 है, वहाँ पर चलेंगे और 2 कदम पीछे जाएंगे यानि 2 अंक पीछे जाएंगे 1 और ये 2, हमारा आंस्वर हुआ 0, इस प्रकार हम 2 अंकों के गटाओं में बच्चों को दक्षता हासिल करवा सकते हैं, इस चक्क की गतिविदी को हम कक्षा में बच्चों को गोला आकार में खड़ा करके भी कर सकते हैं,